दूसरा पित्त का हिस्सा, पित्त का हिस्सा बहुत क्लीर है, एकदम स्ट्रेट फॉर्वर्ड है, कि घी जादा खाएंगे, पित्त आपका हमेशा सम रहेगा। और जादा घी खाने का जो समय है वो बारिश के दिनों में और ये जो गर्मी के दिन होते हैं उस समय घी जादा खाईए ताकि पित्त को कंट्रोल करके रखे और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्धित अभी ये जितनी बात है आप सोचो कितनी सरल है बस हमे ये जीवन शैली में थोड़ा बदलाओ करना है जीवन शैली में बदलाओ से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेंगे दुनिया जिदर जाए जाए हमें उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चलेंगे तो यह तीन चीज़ें अगर आपने देख ली तो बहुत अब थोड़ा आगे चले अब और दूसरी चीजों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीजे हैं जो आपके आसपास है और आपके वात-पित-कफ तीनों को सम पे लाने में मदद कर सकती है ये तीनों सम भाग में रहें तो अच्छा होता है और कौन-कौन सी चीजे हैं तो बागवटी जी कहते हैं रसोई के बाहर जाने की जरूरती नहीं सब वहीं है बागवटी जी ने एक सूत्र लिखा है दुनिया का सबसे बड़ा औशदी केंद्र हमारा रसोई घर है सबसे बड़ा औशदी के रसोई घर है अब दुरुभागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला वहां मसाला कुछ नहीं है सब औशधी है मसाले का और औशधी का अंतर मालूम है ये मसाला तो शब्द ही भारत का नहीं है पहले तो ये बता दूँ ये अर्बिक शब्द है फार्सी से अर्भी में आया अर्भी से हमारे घुश गया हिंदी में और जगे जगे घुश गया ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित ते जब मैं पढ़ता हूँ तो जब तक मुगलों का राज्ज रहा तब तक मसाले शब्द का बहुत उप्योग है मुगलों के राज्ज के पहले एक भी जगे किसी भी शास्त्र में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुशृत में कहीं मसाला नहीं है बागवट की कहीं मसाला नहीं है पुराने जितने लेखक हुए है न दस्वी शतावदी के पहले के कहीं भी किसी ने मसाले शब्द का इस्तेमाली नहीं किया हर जगे है तो औशदी है औशदी जीरा औशदी धनिया औशदी ये औशदी के उन्होंने अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया सबजी बनाना तो क्या-क्या डालना जीरा चाहिए धनिया चाहिए हींग चाहिए मात्रा कितनी-कितनी चाहिए वो सब बड़े वेग्यानिक और चिकितसक लोग रहे होंगे क्योंकि रोज हमारे शरीर में वाद पित कफ की स्थती सम और असम होती रहती है आप जानते हैं सुबह जो है न वाद जादा होता है शरीर में सुबह सुबह दुपहर को पित जादा होता है शाम को कफ जादा होता है तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है तो 24 गंटे में जो बात पित कफ उपर नीचे होता रहता है तो सबजियों में उसी के हिसाब से औशदिया डाली जाती है जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक दिन मैंने दादी से पूछा कि यही सब्जी दुपहर को मैंने खाई तो इसमें अजवाईन थी शाम को खाई तो नहीं क्यों तो उसने उत्तर तो नहीं दिया, तो उसने का मेरी मान ने ऐसा सिखाया बस बात खतम हो गई अब उस समय में भी मान लिया कि ठीक है उसकी मान ने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकित्सा पर तब मेरे समझ में आया कि अजवाइन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाये के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज है तो वो अजवाइन है और दुपहर को पित बढ़कता है आप जानते हैं और वो स्वावाविक है क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़कना ही चाहिए तो उस समय अजवाइन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाइन की जरूरत होती है पित्त को सम पे लाने के लिए तो भारत में ज़्यादातर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाइन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठ्ठा उसमें भी अजवाईन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीजें हैं ज्यादातर अजवाईन ग्रस्त होती है या अजवाईन से बनती है क्योंकि पित्त को समपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे है वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे है हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो ही हमें याद है तो हम GDP का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फॉर्मूले से GDP निकलता है इस देश का तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि GDP में आप विचित्र विचित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो GDP का हिस्सा है अगर चोरियां बढ़ीं डखेतियां बढ़ीं तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो GDP बढ़ेगा और प्रधान मंतरी छाती ठोक के कहँगा मेरे जमाने में GDP 10% से उपर बढ़ गया पुलिस का खर्च बढ़ गया मने चोरियां बढ़ गई डखेतियां बढ़ गई अत्या चार बढ़ गई अना चार बढ़ गई तो GDP बढ़ गया तो क्या बड़ी बात है तो हमारे जो GDP के कैलकुलेशन है बड़े विचित रहें इसमें चोरी हो डखेति हो लूट मारी हो तो GDP बढ़ेगा लेकिन माताएं बहने घर में जो करती रहती हैं वो GDP में है ही नहीं calculation ही नहीं है उसका बारा सरकार कोई calculation नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड बना दिये तो GDP बढ़ा के नहीं तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि calculation नहीं है किसी माने दाल की बड़ी बना दी पांच किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना आपका मन क्या कहता है बुद्धी क्या कहती है बढ़ा के नहीं बढ़ा किसी ने बढ़ी बना दी किसी ने पापड़ बना दी है किसी ने कुछ बना दिया किसी ने गोंद के लड़ू बना दी ह किसी ने मावे का कुछ बना दिया तो GDP तो बढ़ी रहा है लेकिन हम calculate नहीं कर रहे हैं उसको क्योंकि अंग्रेजों के यहां महिलाओं का किया हुआ काम महिट्टुका नहीं माना जाता अंग्रेजों के यहां यह जो अंग्रेज जात हैं न दुनिया में ये महिलाओं के किये हुए काम को काम ही नहीं मानती आपको मालूम है दो हजार साल यूरोप में महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा और आज भी है ये कई देशों वो मानते ही नहीं कि इनका कोई काम काम है क्यों वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते इस्त्री जो करे वो बेकार है, पुरुष जो करे वो ही अच्छा है, तो उनके यहां से यह कैलकुलेशन हमारे आ गया कि इस्त्री कुछ भी करे तो कामी का नहीं, तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो रात चल गया, उसमें हम सब के दिमाग खतम हो गए, सोचना विचारना बंद ह गया, तो हमने भी वो ही माल लिया, मैं अभी इसको बदलना चाहता हूँ, और मैं यह समझना चाहता हूँ, और समझाना चाहता हूँ, कि इस्त्रीयां जो कर रही हैं, वो किसी डॉक्टर से कम नहीं है, बस अंतर इतना है, कि डॉक्टर को आप फीस देकर उससे ले रहे हैं, हमारी दादी नानी फोकट में वही एडवाइज दे रही है, धनिया खाओ, जीरा खाओ, और ये अजवाईन खाओ, आपके पेट की गैस खतम हो जाएगी, और ये साड़े 3000 साल से वैसे का वैसा ही है, अजवाईन खाओ तो गैस कतम होती ही है, कभी भी आप कर के देख लो आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में एसिडिटी की तकलीफ हो आज से शुरू कर दो आप खाना खाया तो उसमें ध्यान रखो अजवाइन जादा रहे दाल में सबजी में वगर वगर और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो खाना खतम करते ही थोड़ी अजवाइन खालो अजवाइन जादा तकलीफ ना कर दे उसका बैलेंस है काले नमक के साथ तो थोड़ा अजवाइन और काला नमक मिला के हर खाने के बाद खाके देख लो तीन दिन में ना आपकी गैस बंद हो तो आप जो कहो मैं हारने को तयार यह गारंटी मैं नहीं दे अजवाइन दे रहे हैं मेरी गारंटी नहीं है अजवाइन के गारंटी है तो वह कहते हैं बागवट जी कि पित्त को सम रखने के लिए हमारे रसोई में घी के बाद जो दूसरी चीज है वो है अजवाइन